दोस्ता सलमान खान के विवादित शो बिग बॉस 14 को शुरू हुए तीन हफ़ते पूरे होने वाले हैं मेकर्स ने अभी से ही इस शो में भायंकर ट्विस्ट लाने शुरू कर दिये हैं इस शो को लेकर टीवी अभीनेता सुरच ककर ने कुछ ऐसा कह दिया कि कोई भी सोच में पढ़ जाएगा जी हाँ सुरच ककर का कहना है कि वो बिग बॉस में और भी एंटर्टेन्मेंट चाते है साथ ही उनका ये भी कहना है कि वो चाते है कि सीजन में रिया चाकरवर्ती आए सुरच ककर की इन बातों को सुनकर तो कई लोग सोच में पढ़ जाएंगे आपको पता दे सुरच ककर ने एक इंटर्वियू में कहा मैं बाकी सीजन की तुलना में इस सीजन में और भी entertainment चाता हूँ हम सभी घर पर ही है और इसी दरान हम ये शो देख सकते हैं अभी तक ये season काफी entertaining लगा है सुरज का करने आगे कहां मैं इस show में रिया चकरवर्ती को देखना चाता हूँ अगर कोई भी उसे मौका देगा तो उसको और सुशान्त की रिष्टे को लेकर काफी confusion है उसके उपर काफी आरोप भी लगाए गए है जब आप बिग बॉस जैसे show में होते है तो आप camera के निगरानी में होते हैं कैमरा आपके हर एक move को catch करता है और मुझे लगता है कि आप 24 घंटे तक fake तो नहीं रह सकते ये देखना दिलशास्प होगा और लोगों को मालूम चल टांग खीचते है वो देखना मज़िदार होता है साथ ही जब भी वो contestant कुछ गलत करते है तो सलमान उन्हें समझाते है और ये खुबसूरत है सबसे इससे लोगों को एक दिश्चा मिल जाती है ऐसे show के लिए वो ही सबसे बहतर host है मुझे नहीं लगता कि वो इस show को उन से बहतर host कोई और कर पाएगा नेक्स्टन लाइफ की रिपोर्ट के साथ मैं हूँ कनिशका शर्मा